देश और दुनिया की जानकारी हर पल। कब क्या हुआ सूबे में, सूचना हरदम। गांव-गांव, शहर-शहर की हर हलचल, तीज त्योहार, संस्कृति के हर रंग। Aaryaa News, खबर पक्की।
नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ जावेद अली। शाम के साथ बज चुके हैं और वक्त तो चला है Gray Card का। आज Gray Card में बात kisan andolan को लेकर होगी, क्योंकि kisan andolan के बीच केंद्र ने रविवार को ही चौथे दौर की बातचीत में कुछ फसलों पर MSP देने का प्रस्ताव दिया था। सरकार चार फसलों पर MSP देने को तैयार हो गई थी, लेकिन केंद्र सरकार की ओर से धान और गेहूँ के अलावा मसूर, उड़द, मक्का और कपास की फसल पर भी MSP देने का प्रस्ताव पेश किया गया। लेकिन इसके लिए किसानों को एनसीसीएफ, निफ्ट और सीसीआई से पांच साल का करार करने की बात कही गई थी। रविवार को इस बैठक के बाद किसान नेताओं ने कहा था कि वे सभी संगठनों से विमर्श करके इस मुद्दे पर अपना फैसला सुनाएँगे। यानी किसानों के द्वारा यह कहा गया था, जिस तरह से चौथे दौर की ये वार्तालाप चंडीगढ़ में किसान ने केंद्रीय मंत्रियों के साथ हुई, जिसमें अनुराग ठाकुर भी मौजूद थे और किसानों के कई वरिष्ठ नेता भी इस बैठक में मौजूद हुए। मसूर, उड़द और मक्के को लेकर बातचीत हुई। सरकार ने अपनी बातें रखी और किसानों ने भी जो उनकी मांगे हैं वो रखी। सहमति नहीं बनी और किसानों ने कहा कि जो हमारे किसान नेता हैं, जो हमारे किसान हैं, हम उनसे विचार विमर्श करेंगे, उसके बाद अपना फैसला सुनाएँगे। आगे बढ़ते हैं। अब किसानों ने, जो किसान नेता है उन्होंने किसानों से बातचीत की, लेकिन किसानों के द्वारा सहमति नहीं बनी और अब किसानों ने केंद्र के इस प्रस्ताव को खारिज कर दिया। किसान संगठनों ने सोमवार देर शाम shambhu border पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर केंद्र के प्रस्ताव को खारिज करते हुए अपनी मांगों की रणनीति बताई। तस्वीरें भी हमारे पास हैं, वो तस्वीरें आपके साथ साझा करेंगे कि जिस तरह से बैठक हुई और बैठक के बाद जब सहमति नहीं बनी तो एक बार फिर किसान उग्र होते हुए चले गए। किसानों का कहना है कि केंद्र के प्रस्ताव में कुछ दम नहीं है, यानी कि किसानों के सामने जो केंद्र ने अपने प्रस्ताव रखा उसके बाद किसान ये कहते हुए नजर आए कि केंद्र के इस प्रस्ताव में किसी तरह की कोई दम नहीं है, किसी तरह की ऐसी बात का जिक्र नहीं किया गया है जिससे हमारी सहमति बने या फिर हमें मुनाफा हो या फिर हमें प्रॉफिट हो। आगे बढ़ेंगे। इस प्रस्ताव से किसानों को कोई फायदा नहीं होगा। इसके साथ ही किसानों ने सरकार को मंगलवार तक का अल्टीमेटम दिया, यानी कि आज तक का अल्टीमेटम दिया कि आप अगर चाहें तो आज हम लोगों के साथ बैठकर बातचीत कर सकते हैं, लेकिन आज किसी तरह की कोई बातचीत नहीं हुई। और आखिरकार किसानों ने कहा कि वे 21 फरवरी यानी कि कल, कल 21 फरवरी को दिल्ली की ओर अब कूच करेंगे।
MSP पर गारंटी की मांग। shambhu border पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर किसान नेताओं ने कहा कि सरकार के प्रस्ताव में किसानों को फायदा नहीं है। आगे उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्री का कहना है कि सरकार MSP की गारंटी अगर देती है तो केंद्र डेढ़ लाख करोड़ रुपए खर्च होगा, यानी कि केंद्र सरकार का डेढ़ लाख करोड़ रुपया खर्च होगा। लेकिन संस्था के अनुसार अगर सरकार सभी फसलों पर MSP देती है तो इसमें एक लाख पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए में काम चल सकता है। यानी कि पैसों को लेकर भी जिक्र किया गया, कहां डेढ़ लाख करोड़ और कहां पचहत्तर हजार करोड़, तो अपने आप में काफी अहम हो जाता है। ऐसे में अगर सरकार इतना पैसा लगा रही है तो सभी फसलों पर MSP देनी चाहिए। किसान सरकार के द्वारा यह कहा गया। क्यों नहीं राजी हुए किसानों ने सरकार की मंशा पर सवाल उठाए, ये आपको बताते हैं आखिर किसान क्यों राजी नहीं हुए। किसानों ने सरकार की जो मंशा थी, सरकार ने जो बातचीत की, आखिरकार किसानों ने उन पर सवाल उठाना शुरू कर दिया। साथ ही किसान नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल ने केंद्र सरकार के प्रस्ताव को लेकर कहा कि हमारी सरकार बाहर से एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का वनस्पति तेल मांगती है। अगर यही रुपया देश के किसानों को MSP देने के लिए खर्च करें तो इससे काम बन जाएगा, किसानों के द्वारा ये कहा गया। किसान केंद्र के द्वारा सिर्फ कुछ फसलों पर MSP देने के पक्ष में नहीं है। किसानों का कहना है कि सिर्फ नाम मात्र की फसलों पर MSP के लिए सरकार मानी है, वो भी कई शर्तों के साथ। किसानों के द्वारा यह कहा गया कि नाम मात्र के लिए सरकार मानी है, लेकिन उसके अलावा भी सरकार ने कई शर्तें भी हमारे सामने रखी है। इससे किसानों को कोई फायदा नहीं होगा, किसानों के द्वारा यह भी कहा गया। किसानों ने एक बार फिर अपनी मांग स्पष्ट करते हुए कहा है कि सरकार तेईस फसलों पर MSP की घोषणा करे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरनब सिंह पंढेर ने कहा कि हमने सरकार के प्रस्ताव को ठीक तो ठीक से समझा, हमें सभी फसलों पर MSP गारंटी चाहिए। अब सरकार को बताना है कि वो कर्ज माफी के मामले में क्या फैसला कर रही है। दूसरा, उन्होंने कहा कि सरकार के मंत्री बैठक के समय के तीन चार घंटे बाद आते हैं, यानी कि कितनी बड़ी बात किसानों के द्वारा यहां कही गई। जो बैठक का समय तय होता है, जो समय निश्चित तौर पर घोषित किया जाता है, उसके बाद भी सरकार के जो मंत्री हैं वो बैठक में तीन चार घंटे के बाद आते हैं, किसानों के द्वारा यह कहा गया, जिससे ये जाहिर होता है कि सरकार किसानों को लेकर सीरियस नहीं है। तो किसान एक के बाद एक गंभीर आरोप सरकार पर लगा रहे हैं कि पहले तो बैठक के लिए अगर सहमति बनती भी है, उसमें भी सरकार के जो नेता हैं, जो केंद्रीय मंत्री हैं, तीन चार घंटे वो लेट आते हैं, उसमें भी किसानों को लेकर सरकार सीरियस नहीं है। किसी तरह की सरकार के अंदर सीरियसनेस नहीं दिखाई दे रही है और हमें लगता है कि सरकार हमारी मांगों को नहीं मान पा रही है।
वहीं कल का जिक्र कर लेते हैं, इक्कीस फरवरी को लेकर किसानों के द्वारा कहा गया है कि इक्कीस फरवरी को दिल्ली कूच करेंगे। आगे की रणनीति बताते हुए किसानों ने कहा कि अब 21 फरवरी को दोपहर 11 बजे किसान दिल्ली कूच करेंगे। बैरिकेडिंग को लेकर किसान बोले कि हम भी इसी देश के नागरिक हैं, हमें शांति से आंदोलन करने दिया जाए। यानी कि किसान ये कह रहे हैं कि किसी तरह का कोई बैरिकेड्स ना लगाएं और हमें शांतिपूर्वक जो हमारी मांगे हैं उसको लेकर आंदोलन किया जाना चाहिए। किसान नेताओं ने किसानों से शांति से अपील करने की, आंदोलन करने की अपील की और उन्होंने कहा कि वहीं सरकार से किसान नेताओं ने कहा कि हमारी मांगों को माने या फिर शांति से आंदोलन करने दें। लगातार किसानों के द्वारा यही कहा जा रहा है क्योंकि चौथे दौर की वार्तालाप हो चुकी है जो बेनतीजा रही है। अगर 2021 की बात करें तो ये वार्तालाप 12 दौर में हुई थी, उस पर भी आएंगे, वो भी पूरा विश्लेषण आपके सामने रखेंगे। चलिए अब आपको बताते हैं आखिर कब से शुरू हुआ किसानों का ये प्रदर्शन, उसका जिक्र कर लेते हैं, थोड़ा डीप जाएंगे। उन्नीस सौ सैंतीस की बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में किसान आंदोलन का एक नया दौर शुरू हुआ। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस से उनतालीस तक किसान आंदोलन के उत्कर्ष के वर्ष थे। किसानों में जागरूकता पैदा करने का मुख्य माध्यम था थाना, तालुका, जिला और प्रांत के स्तर पर किसान सभाएं या सम्मेलन आयोजित करना। वहीं वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस में पटना में एक बड़ा प्रदर्शन हुआ जिसमें लगभग एक लाख किसानों ने हिस्सा लिया। अब साल दो हज़ार बीस और इक्कीस की कर लेते हैं, ये जिक्र हमने किया उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस तक का। अब जो इस आंदोलन से पहले जो बीस और इक्कीस में आंदोलन हुआ उसका जिक्र कर लेते हैं। साल दो हज़ार बीस और इक्कीस में हुए किसान आंदोलन का नेतृत्व करने वाले संयुक्त किसान मोर्चा एसकेएम से अलग हुए किसान संगठन kisan andolan ने 2.0 का नेतृत्व कर रहे हैं। एसकेएम के कई नेताओं का मानना है कि kisan andolan 2.0 का नेतृत्व कर रहे नेता वही हैं जो पिछले किसान आंदोलन में तोड़फोड़ करने के लिए जिम्मेदार थे और इसीलिए उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। संयुक्त किसान मोर्चा के नेताओं ने यह भी आरोप लगाया, यानी कि ये जो दोनों दल हैं किसानों का, चाहे एसकेएम हो या, या फिर ये मोर्चा हो जो आज के दौर में, जो अभी के समय में हाल फिलहाल में जो आंदोलन कर रहा है, इससे एसकेएम बिल्कुल अलग है। और एसकेएम के द्वारा ये कहा गया है संयुक्त किसान मोर्चा के द्वारा कि ये वही किसान हैं जो आंदोलन कर रहे थे। किसान भी एक दूसरे पर हावी हैं, आरोप भी लगा रहे हैं, सरकार पर भी आरोप लगाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि वर्तमान आंदोलन में शामिल किसान संगठनों की कुछ नई मांगे उचित नहीं है और इसीलिए ये MSP जैसे मुख्य मुद्दों को कमजोर करती है, जिसके लिए एसकेएम यानी कि किसान मोर्चा ने दो हज़ार बीस में अभियान चलाया था, तब से इसके लिए आंदोलन जारी रखे हुए हैं। दरअसल पूर्ववर्ती एसकेएम के सदस्यों के बीच वैचारिक मतभेद हैं। इसमें शामिल रहे कुछ किसान संगठनों और उनके नेताओं के एक वर्ग ने पंजाब में विधानसभा चुनाव लड़ा था। उसके बाद संयुक्त किसान मोर्चा विभाजित हो गया था। दो हज़ार बीस और इक्कीस में kisan andolan का नेतृत्व करने वाले पंजाब और हरियाणा के बड़े किसान नेताओं की राय है कि वर्तमान आंदोलन में उतनी जान नहीं है जो तीन साल पहले के आंदोलन में थी।
यानी कि किसानों के जो वरिष्ठ नेता हैं जो इस आंदोलन में शामिल नहीं है, उनके द्वारा यह भी कहा जा रहा है कि पहले के आंदोलन में जो जान थी, इस आंदोलन के में वो जान नहीं दिख रही है, वर्तमान के आंदोलन में वो जान नहीं दिख रही है। हाथापाई ज्यादा नजर आ रही है, मारना पीटना ज्यादा नजर आ रहा है, पत्थरबाजी करना ज्यादा नजर आ रहा है, आक्रोशित होना ज्यादा नजर आ रहा है। उन्होंने कहा कि क्योंकि वर्तमान आंदोलन का नेतृत्व केवल कुछ किसान यूनियनों द्वारा किया जा रहा था। किसान आंदोलन बंद में, यानी कि जब किसान आंदोलन बंद हुआ था तो भाग लेने वाले पंजाब के कुल 40 किसान संघों में से केवल दो प्रमुख संघ ही दिल्ली चलो मार्च में शामिल हैं। पूर्ववर्ती यानी कि पहले जो 2020 और 21 में आंदोलन हुआ था उसमें 40 किसान संघ थे, लेकिन इस आंदोलन में सिर्फ और सिर्फ दो किसान संघ शामिल हुए हैं, यानी कि 38 पीछे हैं, या यूं कहें कि 38 ने वॉकआउट कर लिया है, या यूं कहें कि 38 को यह लगने लगा है कि ये जो है जायज मांगे नहीं है, मांगों से ज्यादा ऊपर मांगे किसानों के द्वारा की जा रही है, इसीलिए हम इस आंदोलन में शामिल नहीं होंगे। वहीं पूर्ववर्ती संयुक्त किसान मोर्चा में शामिल रहे कुछ बड़े किसान नेताओं को यह भी संदेह है कि दिल्ली चलो मार्च अप्रत्यक्ष रूप से पंजाब सरकार द्वारा प्रायोजित है, क्योंकि उसे मूंग के लिए MSP जैसे चुनावी वादों को पूरा करने में विफल रहने के कारण किसानों के विरोध का सामना करना पड़ रहा है। उधर हरियाणा सरकार द्वारा पंजाब सरकार पर आरोप लगाए गए हैं कि पंजाब ने उन प्रदर्शनकारियों को नहीं रोका जो बिना किसी बाधा का सामना किए बड़ी संख्या में शंभू और खनौरी सीमाओं तक पहुंचने में कामयाब रहे। पंजाब सरकार पर यह बड़ा आरोप लगाया, आम आदमी पार्टी की सरकार है और भगवंत मान वहां के अभी इस समय सीएम है, उस पर भी आरोप ये लगाया गया कि वहां की सरकार ने आखिर किसानों को क्यों नहीं रोका, आखिर क्यों किसानों को आगे बढ़ने दिया गया। आगे बढ़ेंगे, भारतीय किसान यूनियन के राकेश टिकैत जैसे प्रमुख किसान नेताओं का मानना है कि मौजूदा विरोध प्रदर्शन में कुछ कट्टरपंथी तत्व शामिल हो रहे हैं, यानी कि ये भी आरोप कहें या फिर ये कहें कि ये वो किसान है राकेश टिकैत हो, नरेश टिकैत हो, जिन्होंने 2020 और 21 में आंदोलन किया था और इस आंदोलन को लेकर उन्होंने ये शंका है, ये डाउट है कि मौजूदा विरोध प्रदर्शन में या मौजूदा आंदोलन में कुछ कट्टरपंथी तत्व, असामाजिक तत्व इसमें शामिल हो रहे हैं, जिससे इस आंदोलन को और उग्र किया जा रहा है और किसानों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। वहीं राकेश टिकैत ने कहा कि वर्तमान आंदोलन में भाग लेने वाले कई नेता सतलज यमुना लिंक नहर जैसे मुद्दों को उठाना चाहते हैं, जो पंजाब और हरियाणा के किसानों के बीच दरार पैदा कर सकते हैं। जो सतलज नहर है वो चूंकि पंजाब और हरियाणा के बीच में से निकलती है और इसको लेकर लगातार विवाद खड़ा रहता है। थोड़ा सा इसके बारे में विस्तार से आपको बताएंगे। पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार है, जबकि हरियाणा में बीजेपी की सरकार है। पंजाब में भगवंत मान सीएम है, जबकि हरियाणा में सीएम मनोहर लाल खट्टर की सरकार है। ऐसे में सतलज नहर का किसानों के द्वारा जिक्र करना कहीं ना कहीं दोनों के बीच में दरार पैदा करना है। इसको लेकर भी किसानों के द्वारा, जो किसानों के वरिष्ठ नेता हैं या, या यूं कहें राकेश टिकैत हो या नरेश टिकैत हो, इनके द्वारा यह भी समझाया गया। इसी तरह कुछ लोग सांप्रदायिक मतभेद भी पैदा करना चाहते हैं, इसीलिए हम उनके आंदोलन में शामिल नहीं हैं। राकेश टिकैत के द्वारा यह कहा गया कि कुछ लोग इस हिंसा को भड़काना चाहते हैं, जो भाईचारा बना हुआ है उसे बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। असामाजिक तत्वों के द्वारा लगातार जो तेरह फरवरी को हुआ, जो हिंसक झड़पों की तस्वीरें निकलकर सामने आई, प्रशासनिक हमले पर भी हमला किया गया, एक किसान की उसमें मौत भी हुई, उसको लेकर भी जिक्र किया गया। उन्होंने कहा कि हम मुद्दा आधारित समर्थन प्रदान कर रहे हैं। टिकैत ने यह भी कहा कि अगर सरकार उनकी मुख्य चिंता का समाधान करने में विफल रहती है तो एसकेएम मार्च यानी कि जो संयुक्त किसान मोर्चा है वो एक अलग आंदोलन की योजना बना रहा है। अब आपको बताते हैं कि हरियाणा के एक अन्य प्रमुख किसान नेता जो भारतीय किसान यूनियन के चढ़ूनी समूह के प्रमुख गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने आज तक को आ, आज तक उन्होंने ये कहा कि जिस तरह से जो किसान अपना आंदोलन कर रहे हैं या जिस तरह से इनके द्वारा उग्र आंदोलन किया जा रहा है, उन्होंने आज तक के इस आंदोलन को लेकर ये कहा है कि ये वो आंदोलन नहीं है जो हमारे समय में या फिर 2020 या 21 में शांतिपूर्वक तरीके से जो आंदोलन चल रहा था। उन्होंने कहा कि दिल्ली चलो मार्च और चंडीगढ़ में सरकार के प्रतिनिधियों के साथ होने वाली बैठकों में आमंत्रित नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि MSP पर कानून बनाने की कोई जरूरत नहीं है, केंद्र सरकार का लिखित आश्वासन ही काफी है। जबकि दिलचस्प बात यह है कि कई पूर्व यूनियनें सिर्फ किसानों के साथ एकजुटता व्यक्त करने के लिए भारत बंद का समर्थन कर रही हैं। और जहां तक वर्तमान किसान आंदोलन का सवाल है, वे एकमत नहीं है। जो वर्तमान किसान आंदोलन जो कर रहे हैं वर्तमान समय में, उनका यह सवाल है कि वो एकमत नहीं है। जिस तरह से जो आंदोलन किया जा रहा है हम उनके साथ नहीं है और कुछ ऐसी इसमें मांगे शामिल हैं जो जायज नहीं है। हरियाणा के एक प्रमुख पूर्व नेता ने नाम नहीं छुपाने की शर्त पर कहा कि वह दिल्ली चलो मार्च में शामिल होने के इच्छुक नहीं है। वर्तमान में चल रहे किसानों के आंदोलन से ये बड़े नाम नदारद हैं। उन नामों के बारे में आपको बताते हैं। योगेंद्र यादव, बलबीर सिंह राजवेल, इसके साथ ही तीसरा जो नाम है वो मंजीत राय का है, चौथा जो नाम है डॉक्टर दर्शन पाल का है और पांचवा जो नाम है वो शिव कुमार कक्का का है। छठे नाम की अगर बात करें तो उस छठे नाम का नाम है जोगिंदर सिंह उग्राहा। सातवां नाम राकेश टिकैत का है, आठवां नाम डॉक्टर वी एम सिंह का है, नवा नाम गुरनाम सिंह चढ़ूनी का है। किसानों और सरकार के बीच दो बार की वार्तालाप बेनतीजा रही। आपको इसके बारे में आप बता देते हैं। केंद्र सरकार किसान संगठनों के साथ बातचीत करना चाहती है, इसीलिए अब तक दो दौर की वार्ता करने की कोशिश की जा चुकी है। ये पहले का घटनाक्रम आपको बता रहा है, हालांकि अभी तो चौथे दौर की वार्तालाप हो चुकी है और उस चौथे दौर की वार्तालाप भी बेनतीजा रही है, लेकिन दोनों बार वार्तालाप बेनतीजा रही। पहले के समय की आपको बता रहे हैं। आज फिर इससे मार्च के साथ बातचीत करने की तीसरी कोशिश की जा रही थी, लेकिन बातचीत नहीं बनी।
अब आपको बताएं कि फसलों पर न्यूनतम और समर्थन मूल्य देने, कर्ज माफी किसान आंदोलन के दौरान किसानों पर दर्ज मामले वापस लेने और MSP पर कानून बनाने की मांग तर्क संगत हो सकती है, लेकिन किसान नेता अब कई तरह की मांगे कर रहे हैं। मसलन किसान डब्ल्यूटीओ समझौता रद्द करने की मांग कर रहे हैं, बिजली संशोधन विधेयक 2020 रद्द करने की मांग कर रहे हैं, किसानों को प्रदूषण कानून से मुक्त रखने की मांग और बिजली के इलेक्ट्रॉनिक मीटर न लगाने की मांग खास है। किसान संगठनों ने सरकार के सामने ये मांगे रखी हैं, वो आपको बता देते हैं। नंबर एक, MSP की गारंटी के लिए कानून बनाया जाए और सभी फसलों को MSP की सुविधा मिले। नंबर दो, किसान और खेतिहर मजदूरों का कर्जा माफ हो और उन्हें दस हजार रुपए मासिक पेंशन दी जाए। नंबर तीन, भूमि अधिग्रहण अधिनियम 2013 फिर से लागू हो। और नंबर चार की बात करें तो मनरेगा के तहत प्रति वर्ष 200 दिनों के लिए रोजगार उपलब्ध कराया जाए। नंबर पांच, किसान आंदोलन में मारे गए किसानों के परिवारों को मुआवजा और सरकारी नौकरी दी जाए। नंबर छह, दैनिक मजदूरी सात सौ रुपए बढ़ाई जाए। नंबर सात, लखीमपुर खीरी कांड में दोषियों को सजा मिले। नंबर आठ, नकली कीटनाशक और खाद बनाने वाली कंपनियों के खिलाफ कड़ा कानून बनाया जाए। वहीं नंबर नौ का जिक्र कर लेते हैं, बिजली संशोधन विधेयक 2020 रद्द किया जाए। पंजाब के किसान बिजली के इलेक्ट्रॉनिक मीटर लगवाने की अनिवार्यता भी खत्म करवाना चाहते हैं। और नंबर दस, मसाले वाली फसलों के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन किया जाए। वहीं नंबर ग्यारह, किसानों को प्रदूषण कानून से मुक्त रखा जाए। नंबर बारह, फसलों की कीमत स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के अनुसार तय की जाए। नंबर तेरह, मुक्त व्यापार समझौतों पर रोक लगे, किसानों को उकसाने और फंडिंग के सबूत मिले। दिल्ली पुलिस के तत्कालीन पुलिस आयुक्त एस एन श्रीवास्तव से हुई विशेष बातचीत में उन्होंने कहा कि दिल्ली पुलिस की जांच में किसानों को उकसाने और फंडिंग किए जाने के स्पष्ट सबूत मिल गए थे। इसके साथ ही करीब 20 से अधिक मुकदमे दर्ज किए गए थे। वहीं देश विरोधी चेहरे किसानों के पीछे मुख्यालय सूत्रों की माने तो इस बार भी पुलिस को पूरा शक है कि पिछली बार जो देश विरोधी चेहरे किसानों के पीछे थे, अमूमन वही चेहरे इस बार भी उनके पीछे हैं जो किसानों को उकसा रहे हैं और देश विरोधी हरकतें करने के लिए उन पर दबाव बना रहे हैं। दिल्ली पुलिस के द्वारा ये बात कही गई, यानी कि दिल्ली पुलिस को भी कहीं ना कहीं ये शक हो गया है, क्योंकि किसान शांतिपूर्वक तरीके से अपना प्रदर्शन करता है और जिस तरह से किसानों के द्वारा लगातार ये उग्र प्रदर्शन किया जा रहा है, ऐसे में दिल्ली पुलिस को अब ये लगने लगा है कि किसानों को लगातार उकसाने की कोशिश की जा रही है, किसानों के ऊपर लगातार दबाव बनाया जा रहा है, या किसानों को असामाजिक तत्वों के द्वारा ये प्रेशर दिया जा रहा है कि आप इस तरह की करतूतें करें ताकि किसान बदनाम हो और वो असामाजिक तत्व अपना आक्रोश फैलाकर, अपना दंगा फैलाकर बाहर निकल जाएं। यानी कि पूरी पूरी तैयारी ये कर ली गई है कि किसानों के कंधों पर रखकर बंदूक चलानी है और किसानों को बदनाम करना है। दिल्ली पुलिस के द्वारा ये कहा गया।
वहीं दिल्ली पुलिस समेत सभी केंद्रीय एजेंसियां इस पूरे मामले पर नजर बनाए हुए हैं। लगातार आप देखते होंगे इस समय जिस तरह से किसान कल भी कूच करेंगे, तेरह फरवरी को भी आपने देखा और लगातार देख रहे होंगे, चाहे दिल्ली एनसीआर से सटे जो भी बॉर्डर हैं, चाहे गाजीपुर बॉर्डर हो या shambhu border हो या सिंधु बॉर्डर हो या पंजाब से सटे जो बॉर्डर हो, लगातार प्रशासनिक अमला, मिलिट्री की टीमें और ड्रोन के जरिए निगरानी की जा रही है ताकि कोई भी असामाजिक तत्व की इसमें एंट्री ना हो। वहीं यूपी हरियाणा में ही किसानों को रोकने की कोशिश, एस एन श्रीवास्तव का कहना है कि पहली बार ऐसा देखा जा रहा है, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में ही किसानों को रोकने के लिए व्यापक कदम उठाए जा रहे हैं। अगर दो हज़ार इक्कीस में भी इस तरह किया जाता तब किसान दिल्ली की सीमाओं पर नहीं आ पाते और कई महीने तक सीमाओं पर बैठकर दिल्ली एनसीआर के लोगों के लिए परेशानी नहीं खड़ा कर पाते। तब किसान तेजी से पहुंच गए। दिल्ली किसानों का जत्था जब पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश से दिल्ली के लिए निकला तब तेजी से वे दिल्ली की सीमाओं तक आ गए थे। कहीं भी उक्त राज्यों की पुलिस ने उन्हें रोकने की कोशिश नहीं की थी। इससे सीमाओं पर आकर उन्होंने घर बनाकर बसेरा बना डाला। वहीं दिल्ली ने दिल्ली में मजबूत तरीके से रोके किसान को लेकर किस तरह से तैयारियां की गई वो भी आपको बता देते हैं। दिल्ली पुलिस ने बहुत ही मजबूत तरीके से सिंधु, टिकरी, गाजीपुर और औचंदी समेत अन्य सभी छोटे बड़े सीमाओं पर पहली बार बैरिकेडिंग कर किसानों को दिल्ली आने से रोक दिया था। पहली बार जर्सी बैरियर, लोहे के कटीले तार, डंपर कंटेनर लगाए गए थे। सड़कें भी खोद दी गई थी ताकि किसानों का जत्था आगे ना बढ़े, उन्हें रोका जा सके। इसी के साथ आंदोलन में खालिस्तान समर्थक भी घुसे। पुलिसकर्मियों ने कोई ऐसा बल प्रयोग नहीं किया जिससे किसी किसान की मौत हो गई हो। कोरोना और सर्दी के कारण कुछ किसानों की मौत जरूर हुई थी दो हज़ार बीस और इक्कीस में, उसका जिक्र आपको कर रहे हैं। जांच में यह भी बात सामने आई थी कि शुरू में किसानों को कई बड़े किसानों और आड़तियों ने फंडिंग करना शुरू कर दिया। बाद में खालिस्तान समर्थक भी घुस आए थे। आंदोलन हुआ हिंसक। इसके बाद आंदोलन को हिंसक रूप देने की कोशिश की गई। फिर एक राजनीतिक पार्टी और कुछ वामपंथी विचारधारा के नेताओं ने पर्दे के पीछे से गलत हवा देने की भरपूर कोशिश की गई थी। आप बात को पूरा समझिए। किसानों ने जब गणतंत्र दिवस के दिन रैली निकालने की बात कही तब किसानों के विभिन्न संगठनों के बड़े नेताओं के साथ दिल्ली पुलिस के आला अधिकारियों की कई बार इस मसले को लेकर बैठकें हुई। किसान नेताओं ने लिखित में आश्वासन दिया था नेताओं ने लिखित में आश्वासन दिया था कि वे दिल्ली पुलिस के द्वारा सुझाए मार्गों से ही रैली निकालेंगे। उसके बाद उन्हें सिंघू, टिकरी और गाजीपुर सीमाओं से रैली निकालने की सशर्त तरीके से अनुमति दी गई थी। इन तीनों जगहों से 60-60 किलोमीटर के दायरे में रैली निकालने की बात तय हुई थी। उन्हें रूट भी बता दिए गए थे, लेकिन दिल्ली में प्रवेश करते ही किसानों ने जहां तक घुसकर भारी उपद्रव मचाना शुरू कर दिया था। बाद में किसान नेताओं की मांग पर केंद्र सरकार के निर्देश पर उपराज्यपाल ने किसानों के खिलाफ दर्ज किए गए मुकदमे वापस भी ले लिए थे।
अब आपको बताते चलें कि किसान आंदोलन 2.0 की पूरी कहानी आखिर क्या है। देश की राजधानी दिल्ली में अन्नदाता एक बार फिर से दस्तक दे चुका है, आपको बखूबी पता है। दो साल पहले किसानों ने एक बड़ा आंदोलन किया था, जिस तरह से अभी हमने आपको बताया, और आंदोलन खत्म करते समय उन्होंने अपनी जीत का भी ऐलान किया था, किसानों के द्वारा यह ऐलान किया गया था। लेकिन अब ऐसा क्या हुआ है कि फिर एक बार किसान दिल्ली की दहलीज पर दस्तक देने लगे हैं और लगातार उनके द्वारा लगातार उनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि जब तक हम पीछे नहीं हटेंगे, जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होंगी। तो हमने किसानों को लेकर आपके साथ पूरा विश्लेषण किया अपने इस Gray Card में और आपको बताया कि किस तरह से किसान लगातार जो पहले 2020 और 21 में उनके द्वारा आंदोलन किया गया था, वही आंदोलन, इस आंदोलन को, किसानों के इस आंदोलन को 2.0 का नाम दिया गया है। 2.0 के नाम के साथ साथ किसानों को लगातार जो एसकेएम है, जो किसान मोर्चा है, उसने हालांकि अपनी दूरियां बना ली हैं। पहले जो किसान के पंजाब के 40 किसान संगठन शामिल हुए थे 2020 और 21 के आंदोलन में, अब की बार सिर्फ पंजाब किसान संगठन संघ के सिर्फ दो ही संघ हैं इसमें, यूं कहें कि दो ही संगठन है, बकाया, बकाया 38 संगठनों ने अपनी दूरियां बना ली हैं। आखिर क्या वजह है, आखिर क्यों MSP से ज्यादा किसानों के द्वारा रेट मांगे जा रहे हैं, लगातार उचित मूल्यों की बात की जा रही है, जबकि जो किसानों के वरिष्ठ नेता हैं राकेश टिकैत हो, नरेश टिकैत हो, उनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि आप शांतिपूर्वक तरीके से जो है समझौता करें, सरकार के साथ बातचीत करें, लेकिन इस तरह का उग्र आंदोलन ना करें। और इसी के साथ Gray Card में बस इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी एक नए विश्लेषण के साथ, एक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए Aaryaa News के साथ।